सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। टेस्ट सीरीज एक शून्य से जीतने के बाद भारतीय टीम 10 दिसंबर से वनडे सीरीज खेलने वाली है। उसमें तीन वनडे मैच खेले जाएंगे। पहला वनडे मैच 10 दिसंबर से शुरू होगा। श्रीलंका के खिलाफ वनडे सीरीज के लिए भारतीय टीम के हिटमैन रोहित शर्मा को कप्तान बनाया गया है। हम आपको बता दें कि वनडे सीरीज के लिए भारतीय टीम का ऐलान कर दिया गया है। भारतीय टीम में नए चार चेहरों को मौका दिया गया है। वैसे देखा जाए तो भारतीय टीम में धोनी को छोड़कर कोई भी ज्यादा अनुभवी खिलाड़ी मौजूद नहीं है। रवि शास्त्री ने एक इंटरव्यू में बात करते हुए कहा कि भारतीय टीम में वही खिलाड़ी शामिल होगा जो शारीरिक रूप से फिट होगा। भारतीय टीम में अनफिट खिलाड़ियों को मौका नहीं दिया जाएगा। सुरेश रैना और युवराज सिंह पर बात करते हुए शास्त्री ने कहा कि जब कोई खिलाड़ी यो यो टेस्ट पास होकर भारतीय टीम में अपनी दावेदारी साबित करेगा तभी उन्हें भारतीय टीम में मौका दिया जाएगा। और हमें पता है कि युवराज सिंह और सुरेश रैना ने हाल ही में यो यो टेस्ट अच्छे पॉइंट से पास किया है। इसी वजह से उनको भारतीय टीम में मौका मिलने के चांसेस बढ़ गए हैं। गौतम गंभीर के बारे में भी उन्होंने यही कहा। उन्होंने कहा, अभी तो हमारे भारतीय टीम के ओपनर अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन अगर किसी खिलाड़ी को टीम में जगह पानी है तो उनसे बेहतर खेलना होगा और अपनी भारतीय टीम में जगह हासिल करनी होगी। श्रीलंका के साथ वनडे सीरीज के बाद श्रीलंका के खिलाफ टी-twenty सीरीज भी खेलनी है। उसके बाद भारतीय टीम साउथ अफ्रीका का दौरा करेगी और 2019 का विश्व कप भी नजदीक आ रहा है। इसी वजह से भारतीय टीम में बेहतर से बेहतरीन खिलाड़ियों को मौका दिया जा रहा है। ऐसे में सुरेश रैना और युवराज सिंह को मौका मिलना बिल्कुल ही लाजमी है। तो दोस्तों, क्या आप शास्त्री के बयान से सहमत है या आप चाहते हैं कि युवराज सिंह, सुरेश रैना और गौतम गंभीर भारतीय टीम से अगली सीरीज में खेले? आप अपनी राय नीचे कमेंट में जरूर दीजिएगा। इसी तरह की बेहतरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।